नमस्कार, मैं हूं ज्योति शर्मा और आप देख रहे हैं kundli tv. सबसे पहले मुलाकात करवाऊंगी अपने आज के गेस्ट एस्ट्रोलॉजर से, जो हैं आचार्य इंद्रदेव जी। नमस्कार आचार्य जी।
नमस्कार नमस्कार ज्योति जी, नमस्कार।
जी, तो आज के इस खास एपिसोड में हम बात करने वाले हैं गुरु ग्रह के बारे में। 20 नवंबर को गुरु जो है धनु राशि से निकलकर मकर राशि में परिवर्तन करने जा रहे हैं। तो आचार्य जी, सबसे पहले तो मैं जानना चाहूंगी कि गुरु ग्रह क्या है, किस तरह से वो कुंडली में, जातक की कुंडली में किस तरह से प्रभाव डालता है, किस तरह से बारह राशियां जो है इससे प्रभावित होती हैं।
जी। जी बिल्कुल ज्योति जी, मैं बताना चाहूँगा बृहस्पति बारह से तेरह महीने तक लगभग एक राशि पर विराजमान रहते हैं।
जी।
और बृहस्पति ग्रह को आकाश तत्व का ग्रह कहा गया है।
जी।
बृहस्पति ग्रह बहुत प्रभावशाली और बहुत बड़ा ग्रह है।
जी।
जब भी ये राशि परिवर्तन करता है तो इस भूमंडल पर बहुत सारा प्रभाव पड़ता है।
जी।
उसी तरह से सभी की जन्मपत्रिकाओं पर भी पूरा पूरा असर पड़ा करता है। इस बार बृहस्पति धनु राशि से मकर राशि पर 20 नवंबर 2020 को ही दोपहर एक बज के तेईस मिनट पर, दोपहर एक बजकर तेईस मिनट पर गोचर करेंगे, मकर राशि पर आ जाएंगे।
जी। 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 जी।
चूंकि बृहस्पति की ये मकर राशि नीच राशि है,
जी।
बृहस्पति की धनु और मीन अपनी राशि है, कर्क राशि में बृहस्पति उच्च के होते हैं और मकर राशि में बृहस्पति नीच के हो जाते हैं।
जी। जी।
तो हालांकि बहुत अच्छा संकेत तो नहीं है बृहस्पति का मकर राशि में आना, यानी कि पहले ही हालात खराब चल रहे हैं देश के, दुनिया के, तो बृहस्पति का मकर राशि में आना भी कुछ खास अच्छा संकेत तो नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी कुछ राशियों के लिए, कुछ चीजों के लिए बृहस्पति बहुत अच्छा करने वाले हैं।
जी, बिल्कुल। जी। जी, तो इस एपिसोड में हम बात करेंगे इसी से संबंधित, लेकिन आचार्य जी मैं जानना चाहूँगी कि इससे पहले जो है राहु भी परिवर्तन कर रहे हैं, तो क्या उसका भी किसी तरह का प्रभाव जो है कुंडलियों पर देखने में मिल सकता है?
जी बिल्कुल ज्योति जी, मैं बताना चाहूँगा हर ग्रह का अपना एक अलग प्रभाव है, लेकिन आज हम बृहस्पति के बारे में गोचर की बात कर रहे हैं क्योंकि एक राशि के लोग करोड़ों लोग होंगे, एक नाम के राशि के करोड़ों लोग होते हैं, तो इसलिए हमें ये बहुत ध्यान रखना जरूरी होता है।
जी। जी बिल्कुल।
यहाँ पर सिर्फ गुरु के गोचर की बात हो रही है, अन्यथा पत्रिका में बहुत कुछ देखना पड़ता है।
जी।
आपके बाकी ग्रह कहाँ हैं, उनकी प्लेसमेंट क्या है, लग्न की पोजीशन क्या है, बाकी ग्रहों का प्रभाव क्या है।
जी।
अब समझ लो अगर किसी घर पर कुंडली में बृहस्पति खराब असर करने वाला है, अगर उस घर पर किसी अच्छे ग्रह का बढ़िया प्रभाव है तो बृहस्पति का नेगेटिव प्रभाव वहां पर कुछ खास असर नहीं करेगा।
जी। जी।
तो इसलिए बाकी पत्रिका भी देखना जरूरी होता है।
जी।
सिर्फ आज यहाँ पर गोचर की बात होगी तो बृहस्पति के बारे में हम जानेंगे, अन्यथा सभी ग्रहों का अपना अलग अलग प्रभाव होता है।
जी। जी। जी, तो आचार्य जी अब फिर जानते हैं कि ये जो गुरु का ट्रांजिट है वो मेष लगन के लिए, मेष राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है?
जी ज्योति जी, मेष राशि के जातकों के लिए मैं बताना चाहूँगा, उसके पहले मैं बात करूंगा कि बृहस्पति का गोचर जो मकर राशि में हो रहा है तो सबसे पहले तो बात यह है कि बृहस्पति कुंडली में मेष राशि वालों के दसम भाव में आएंगे।
जी। जी। जी।
उसके पहले हम जानेंगे बृहस्पति अगर किसी की पत्रिका में शुभ अवस्था में हो, शुभ स्थिति में हो, बृहस्पति शुभ ग्रहों से दृष्ट हो या अच्छी पोजीशन में हो, तो बृहस्पति व्यक्ति को बहुत अच्छे मुकाम तक पहुंचाते हैं।
जी।
बैंकिंग, जज, वकील, धर्म, धार्मिक क्षेत्र में पद, प्रतिष्ठा, सम्मान, संपादक, ये सब कुछ बृहस्पति बनाते हैं।
जी।
लेकिन अगर बृहस्पति खराब स्थिति में हो तो व्यक्ति को मान सम्मान भी नहीं मिलता, अपयश मिला करता है, पेट संबंधित परेशानियां रहती हैं, पाचन शक्ति कमजोर रहती है उस व्यक्ति की और हमेशा कमजोरी महसूस हो, होती रहती है।
जी। जी। जी।
यहाँ तक कि व्यक्ति के फेफड़े में समस्या आ जाती है, श्वास संबंधित समस्याएं आ जाया करती हैं।
जी। जी।
इसलिए बृहस्पति यहाँ पर सभी जातकों को सबसे पहले यह जानना जरूरी है कि जब भी आप पत्रिका में किसी ग्रह गोचर के विचार करते हैं तो वहां पर जन्म की राशि से ही विचार किया जाना चाहिए।
जी।
जन्म की राशि विवाह काल में या कुंडली ग्रह गोचर में या फिर यात्रा के समय, यहाँ पर जन्म राशि से ही विचार किया जाएगा। अन्य आप कहीं जगह नाम राशि से भी विचार कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेष राशि के दसम भाव में गुरु का गोचर होगा।
जी।
दसम भाव में बृहस्पति, चूंकि शनि पहले से वहां विराजमान है, दसम भाव में बृहस्पति मकर राशि में होंगे, इतना शुभ संकेत नहीं है।
जी।
अब कई सारे लोग की मान्यता है, कई सारे आप वीडियोज में भी देखे होंगे कि मकर में जब शनि और बृहस्पति की युति बनती है तो उसको नीच भंग राजयोग कहा जाता है।
जी। जी।
हालांकि राजयोग जब राशि परिवर्तन का योग हो तब राजयोग बना करता है। क्योंकि पराशर में भी यही कुछ लिखा है कि बृहस्पति जब शनि के घर में जाते हैं तो उस घर का नुकसान करते हैं, लेकिन जब शनि बृहस्पति के घर में आते हैं तो उस घर का फायदा किया करते हैं।
फायदा होता है, जी।
तो यहाँ पर ये कार्य क्षेत्र का घर है, कर्म का स्थान है।
जी।
तो मेष राशि के जातकों के लिए अपने काम को बहुत सटीकता से बहुत समय पर करने की जरूरत है। यहाँ पर लापरवाही बिल्कुल नहीं बरतनी चाहिए, अपने सीनियर से अच्छा बिहेव करना चाहिए, अन्यथा नुकसान हो सकता है।
जी। जी।
हालांकि शनि के साथ में बृहस्पति की युति इतना खराब नहीं रहेगी, कारोबार अच्छा चलता रहेगा, काम अच्छा चलता रहेगा, नौकरी अच्छी चलती रहेगी, केवल ध्यान देने की आवश्यकता पड़ेगी मेष राशि के लोगों को।
जी। जी। जी, तो जैसे कि थोड़ा बहुत आचार्य जी ने बता दिया है, लेकिन हम विस्तार पूर्वक इसके बारे में बात करेंगे। तो आचार्य जी सबसे पहले बात करते हैं कि ये जो गुरु का गोचर है वो मेष राशि के लिए फैमिली तौर पे कैसा रहेगा, पारिवारिक जीवन इनका गोचर के बाद कैसा होगा?
जी ज्योति जी, बृहस्पति की पंचम दृष्टि मेष राशि के जातकों पर दसम भाव पर, दूसरे भाव पर पड़ रही है, धन स्थान पर पड़ रही है।
जी। जी।
क्योंकि बृहस्पति दूसरे भाव का कारक भी है, वहां पे शुक्र की राशि है, लेकिन बृहस्पति दूसरे भाव का कारक है, तो यहाँ धन को लेकर के बहुत ज्यादा समस्या नहीं बनने वाली है।
जी।
धन में खर्चा होगा थोड़ा सा, या धन संबंधित कुछ परेशानियों का सामना थोड़ा बहुत करना पड़ सकता है, लेकिन यहाँ पर कुछ खास नुकसान बृहस्पति मेष राशि के जातकों को नहीं देने वाला है।
जी। जी।
धन की समस्या उनकी कुछ बड़ी नहीं बनने वाली है। परिवार से या वाणी से अच्छा बिहेव कर पाएंगे ये लोग और अच्छा रिजल्ट देंगे आने वाले टाइम पर, क्योंकि बृहस्पति अब लगभग अप्रैल 2021 तक, अप्रैल 2021 तक इसी राशि पर गोचर करेंगे।
जी। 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 तो जैसे कि आचार्य जी ने बता ही दिया है, मोटा-मोटा हमने ये जान लिया है कि किस तरह से जो गुरु का गोचर है वो मेष राशि को अफेक्ट करेगा। लेकिन अभी आचार्य जी बात करना चाहूँगी दृष्टि के बारे में। मैं चाहूँगी आप दर्शकों को बताएं कि गोचर की जो ये गुरु की जो दृष्टि है वो किस-किस भाव में पड़ रही है।
जी बिल्कुल, बृहस्पति जहां बैठते हैं वहां से पांचवी और सातवीं नौवीं दृष्टि देखते हैं, पंचम स्थान को, सप्तम स्थान को और नवम स्थान को।
जी। जी। जी।
तो यहाँ बृहस्पति चूंकि द्वादशेश भी हैं और भाग्येश भी हैं, है ना, नवम भाव के मालिक भी हैं।
जी।
अब जाहिर सी बात है कि मेष राशि के लोगों को अगर नवम भाव से बृहस्पति नवमेश भी है तो कहीं ना कहीं इनका बचाव हमेशा रहेगा।
जी।
पंचम दृष्टि इनकी पड़ती है धन स्थान पर, यहाँ पर
जी, मैं दर्शकों को बताना चाहूँगी पंचम ये है।
जी, और सप्तम दृष्टि पड़ेगी मेष राशि के चौथे स्थान पर, मेष राशि के लोगों के चौथे जी, और नवम दृष्टि पड़ेगी मेष राशि के जातकों के षष्ठम स्थान पर।
जी। जी, ये है सातवां। जी। जी।
तो पंचम दृष्टि दूसरे भाव पर पड़ी है ना, यहाँ से वाणी, कुटुंब, धन, इन चीजों का विचार किया जाता है।
जी। जी। जी।
तो यहाँ पर धन को लेकर के बहुत बड़ी समस्या नहीं बनेगी, अच्छा रहने वाला है, क्योंकि बृहस्पति दूसरे भाव का कारक है।
जी।
मेष राशि के लोगों के लिए अच्छा रहेगा ये सब।
जी।
और अगर आप आगे बात करते हैं सप्तम दृष्टि, सप्तम दृष्टि बृहस्पति की चतुर मेष राशि की जातकों के चौथे भाव पर पड़ने वाली है।
सातवें। जी, जी। जी, जी।
बृहस्पति की यहाँ पर दृष्टि पड़ना चौथे भाव पे बहुत अच्छा रहने वाला है।
जी।
अभी मेष राशि के जातक अगर कुछ प्लान कर रहे हैं, मकान, भूमि, भवन, ऐसा कुछ भी प्लान कर रहे हैं या बनाना चाहते हैं या काम रुका था आपका, तो अब समय है 20 नवंबर के बाद आपका काम ये बन जाएगा।
जी। जी।
आपने मकान लेने का प्लान किया था, सारी व्यवस्था होने के बावजूद भी जो बार बार रुकावटें पड़ रही थी, तो ये आपकी अब इच्छा पूरी होने वाली है। आपकी माता जी की सेहत में अगर खराबी चल रही थी, दवाई आदि नहीं लग रही थी, तो वो अब आप असर करने वाली है, अच्छा परिणाम आने वाला है। तो सप्तम दृष्टि ज्योति जी बृहस्पति के चौथे भाव में पड़ेगी मेष राशि की, यहाँ बहुत अच्छा परिणाम देने वाली है।
जी। जो अच्छी साबित होगी। जी, जी, जी। अब बात करते हैं नवम भाव की।
नवम दृष्टि, बृहस्पति की नवम दृष्टि मेष राशि के छठे भाव पर पड़ेगी, मेष राशि के लोगों पर, है ना।
जी। छठे भाव पर। जी, जी।
इस इस भाव से हम रोग, शत्रु, कोर्ट, कचहरी, है ना, हमसे कंपटीशन करने वाले, इन सब लोगों का विचार करते हैं।
जी। जी।
तो यहाँ पर बृहस्पति की दृष्टि पड़ना कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा।
जी।
यहाँ पर मेष राशि के जातकों को सतर्क रहने की जरूरत है।
जी।
अगर आपसे किसी का वाद विवाद है, आपका कोई कोर्ट कचहरी आदि में विवाद चल रहा है, तो यहाँ पर आपको अब सतर्कता दिखाने की जरूरत है, ध्यान देने की जरूरत है। किसी भी शत्रु को कमजोर समझने की गलती आप यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं कर सकते। यहाँ पर अगर आपको कमर से लेकर पैर तक की कोई भी समस्या है तो आप उसमें बिल्कुल भी लापरवाही नहीं बरतें।
जी।
यहाँ पर आपको मेष राशि के लोगों को यहाँ पर इन बातों का ध्यान रखना बहुत जरूरी है आपके लिए।
जी। तो जैसे कि आचार्य जी ने बता दिया है, दृष्टि के बारे में भी बात हो चुकी है, थोड़ा बहुत हमने जाना कि मेष के लिए, मेष राशिफल के लिए कैसा रहेगा ये गुरु का गोचर। अब विस्तारपूर्वक जानते हैं इसके बारे में। तो सबसे पहले आचार्य जी मैं चाहूंगी कि आप बताएं कि ये जो गोचर है वो मेष राशि के जातकों की सेहत के लिए कैसा रहने वाला है।
जी बिल्कुल ज्योति जी, मेष राशि के जातकों के लिए क्योंकि बृहस्पति द्वादशेश भी हैं, है ना, द्वादश भाव के भी बन रहे हैं, नवम भाव के भी बन रहे हैं, द्वादशेश और नवमेश, तो यहाँ पर सेहत को लेकर के भी सतर्कता दिखाने की बहुत जरूरत है।
जी। जी। जी।
इन्हें अपने खान पान में ध्यान रखने की बहुत जरूरत है पड़ेगी। यहाँ पर व्यर्थ खर्चे आदि से बचने की जरूरत पड़ेगी। अगर आपका विदेश आदि से संबंधित कोई कार्य है, कोई काम आपका चल रहा है, तो उसमें भी सफलता मिलने के आपको आसार बनते हैं। लेकिन सेहत को लेकर के आपको पेट आदि संबंधित समस्याएं रह सकती हैं, पाचन आदि क्रिया में आपकी कमी रह सकती है। अगर आपकी जन्म पत्रिका में भी बृहस्पति की पोजीशन ठीक नहीं है तो फिर आपको यहाँ पर सेहत को लेकर के बहुत सतर्क रहने की जरूरत पड़ेगी।
जी। तो आचार्य जी अगला प्रश्न मेरा जो है मैरिड लाइफ से जुड़ा हुआ है।
जी
जहाँ तक मुझे ज्योतिष की जानकारी है उसके हिसाब से जो गुरु ग्रह है हमारे मैरिड लाइफ को प्रभावित करता है।
जी
तो यहाँ मैं आपसे यही जानना चाहूँगी कि मेष राशि वालों के लिए ये गुरु का गोचर कैसा रहेगा, उनका जो उनकी जो मैरिड लाइफ है किस तरह से प्रभावित होगी?
जी बिल्कुल ज्योति जी, बृहस्पति वैवाहिक जीवन को चलाता है।
जी। जी।
यहाँ तक कि स्त्रियों की, लड़कियों की कुंडली में विवाह का कारक भी बृहस्पति ही माना जाता है।
जी।
तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं मेष राशि के जातकों के लिए, क्योंकि मेष राशि का स्वामी मंगल है और मंगल का बृहस्पति मित्र ग्रह है, तो यहाँ पर वैवाहिक जीवन में अगर किसी की समस्या चल भी रही है तो वो अब लगभग ठीक होने के संकेत यहाँ पर मिल रहा है।
जी। जी। जी।
वैवाहिक समस्या अगर किसी की चल रही है तो वो ठीक हो जाएगी। वैवाहिक जीवन को लेकर के बृहस्पति की कोई नेगेटिव असर मेष राशि के जातकों पर नहीं पड़ने वाला है।
जी।
बृहस्पति केवल मेष राशि के जातकों को अपने कार्य क्षेत्र को बहुत अच्छे रखने की जरूरत है। अपना काम समय पर करें, सारे काम सटीकता से करें, सही से करें, दिनचर्या सही रखें, किसी चीज में लापरवाही न बरतें, तो बृहस्पति यहाँ पर दसम भाव में भी मेष राशि के यानी कार्य क्षेत्र को भी नुकसान पहुंचाने से बच सकते हैं।
जी। जी।
बाकी लगभग बृहस्पति मेष राशि के जातकों के लिए अच्छा परिणाम लेने वाला है।
जी। तो लव मैरिज के बारे में भी जानना चाहूँगी मैं, जो लोग लव मैरिज करना चाहते हैं क्या उनके लिए गुरु का ये जो गोचर है क्या किसी तरह से प्रभावित कर सकते हैं उसको, क्या अच्छा हो सकता है?
जी ज्योति जी, उसमें मैं बताना चाहूँगा बृहस्पति का मेष राशि के खासकर जातकों के लव मैरिज बनाने का इसमें या सफलता दिलाने का इसमें कोई प्रबल खास योग नहीं बन रहे हैं, है ना।
जी।
बृहस्पति को क्योंकि सूर्य भी मित्र है, बृहस्पति पंचम भाव के कारक भी हैं, उसके बावजूद भी मेष राशि वालों को लव रिलेशन में सफलता मिलने के यहाँ पर बहुत अच्छे योग नहीं बन रहे हैं या उसमें समस्या आने के उल्टा योग बन रहे हैं, सफलता मिलने के योग नहीं बनते मेष राशि वालों के लिए लव मैरिज को लेकर के।
जी। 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 जी, जी। तो कारोबार के बारे में हमने थोड़ी सी बात की, जैसे कि उन्होंने बताया था आचार्य जी ने कि धन के लिए कैसा रहेगा ये गुरु का गोचर, लेकिन विस्तार पूर्वक जानते हैं कि कारोबार जो है किस तरह से प्रभावित होंगे, क्योंकि जैसे कि आप देख रहे हैं कि देश में ऑलरेडी एक स्थिति बनी हुई है, कहीं ना कहीं बहुत से लोगों का जो कारोबार है वो डाउन जा रहा है, तो क्या ये गुरु का जो गोचर है आने वाले समय में अच्छा साबित होगा उनके लिए?
जी ज्योतिष जी, मकर राशि में बृहस्पति जाकर के निर्बल हो जाते हैं। जितना प्रभाव बृहस्पति दिखा सकते हैं उतना प्रभाव नहीं दिखा पाते।
जी।
कोई भी ग्रह जब अपनी नीच राशि में चला जाता है या किसी ग्रह का खटबल कमजोर है, अष्टक वर्ग कमजोर है, ठीक नहीं है अगर आपकी पत्रिका में भी, तो बृहस्पति भी यहाँ पर नीच राशि मकर राशि पर गोचर करेंगे तो ये बहुत अच्छा प्रभाव दिखाने वाले देश दुनिया के लिए खास नहीं रहेंगे अगर हम जनरली बात करें तो।
जी। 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 जी।
तो कारोबार के नज़रिए से अगर देखा जाए तो कारोबार के नज़रिए से बृहस्पति यहाँ पर मध्यम फल देने वाले हैं, नहीं मिला जुला असर रहेगा इनका।
जी, जी।
जी।
तो अब आखिर में जानते हैं कि मेष राशि वालों के लिए गोचर जो है जिस तरह से प्रभाव लेकर आया है, ऐसे में उनको क्या उपाय करने चाहिए ताकि ये जो गोचर है उनके लिए अच्छा साबित हो और उनका जीवन जो है वो और ज़्यादा अच्छा हो सके। तो आचार्य जी बताएं कौन से उपाय करने चाहिए इन्हें?
जी ज्योति जी, बहुत बढ़िया सवाल किया आपने, क्योंकि जब भी कोई ग्रह गोचर करता है, हमने पहले भी कहा है कि किसी ग्रह के गोचर करने के बावजूद हमें अपनी कुंडली उस वक्त हमेशा चेक करवानी चाहिए, क्योंकि बाकी ग्रहों पर स्थितियां बहुत निर्भर करती हैं, हमारे बाकी ग्रह क्या कर रहे हैं।
जी। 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 जी।
तो यहाँ पर बृहस्पति की अगर हम बात कर रहे हैं तो बृहस्पति का उपाय तो सबको करना चाहिए। बृहस्पति धर्म से जुड़ा ग्रह है, बृहस्पति धार्मिक ग्रह है, तो सबसे पहले ये सब के लिए, लेकिन मेष राशि के जातकों के लिए आपको धर्म का सम्मान करना चाहिए, धार्मिक लोगों से जुड़ना चाहिए, धार्मिक बुक्स पढ़ना चाहिए।
जी। जी।
आप जिस भी धर्म से हैं उस धर्म के धार्मिक ग्रंथ का कोई भी श्लोक, कोई भी मंत्र, कोई भी चौपाई, कोई भी दोहा का आप निरंतर पाठ करते हैं तो आप यकीन माने ये बृहस्पति का गोचर आपके लिए लाभदायक साबित हो सकता है।
जी। जी। जी।
इसके अलावा मस्तक पर केसर का तिलक जरूर लगाएं, भगवान विष्णु के किसी भी मंत्र का जाप करें, बुजुर्गों का सम्मान करें और अपने पास हमेशा एक पीले रंग के रुमाल वगैरह लेकर रखें।
जी। जी।
तो अगर मेष राशि के जातक ऐसा करते हैं तो इनका बृहस्पति का गोचर इनके लिए बहुत लाभदायक सिद्ध होगा, यानी जो भी नेगेटिविटियां हैं कुछ तो उसमें बचाव हो जाएगा। हालांकि मेष राशि के लिए बहुत ज़्यादा खराब ये गोचर नहीं रहने वाला है।
जी। जी। तो चलिए इस एपिसोड में हमने जाना मेष राशिफल कैसा रहेगा, गुरु गोचर जो है कैसे प्रभावित करेगा मेष राशि वालों को। अगले एपिसोड में मुलाकात करेंगे आपसे दोबारा और जानेंगे वृष राशि वालों के लिए ये गोचर कैसा रहेगा। तब तक के लिए देखते रहे kundli tv. नमस्कार।
नमस्कार।